तो भाई अपना एक्सपेंसेस आप कम कैसे करें, लिविंग एक्सपेंस accommodation क्या। एनीवे मैं आपको अपना घर दिखाऊंगा, दो बेडरूम। तो ऐसे घर का Ireland में क्या एक्सपेंस है, कितना आपको पे करना पड़ेगा। भाई बाहर मौसम बड़ा अच्छा हो रहा है। तो हाँ जी, hello and welcome to another video, this is Sachin. और जो आज की वीडियो है वो है भाई living expenses in Ireland. Living expenses जिसमें आपका आ जाता है भाई rent जो मेन होता है, फूड का और accommodation का। Ireland में क्या एक्सपेंसेस है और क्या कुछ स्टेप आपको लेने अगर आप Ireland में आ रहे हो। लिविंग एक्सपेंस में हम क्या इंक्लूड करेंगे, देखो एक तो होता है मेन फूड का, जो फूड पे आप कितना खर्च करते हो। दूसरा होता है accommodation का, जो कि भाई Ireland में आज के टाइम में समस्या है बहुत बड़ी। अगर आप आ रहे हो तो आपने भी सर्च करो ना कि घर लेना यहाँ पे अब कितना मुश्किल होगा, इवन कि accommodation rent पे या फिर आप शेयरिंग पे। तो इस वीडियो में मैं कवर करूँगा कि कैसे आपने घर लेना है और कितना आपका एक्सपेंसेस हो जाता है Ireland में। अगर आप चैनल पर नए आए हो तो लाइक सब्सक्राइब करने के अलावा आप कमेंट सेक्शन में लिख लेना कि अगर आपको Ireland के बारे में कुछ जानना है, जैसे एक्सपेंसेस कितना होता है, क्या होता है, कहाँ पे होता है, कैसे होता है। ग्रोसरी की मैंने कई वीडियोस बनाई है जिसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि Ireland में एक्सपेंसेस कितना होता है ग्रोसरी पे वीक में या मंथली पे, अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हो या फिर अकेले आ रहे हो, स्टूडेंट आ रहे हो। एनीवे मैं आपको अपना घर दिखाऊंगा, दो बेडरूम, तो उसको देख के आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि यहाँ पे कितना एक्सपेंसिव हो जाता है आपका मंथ में। चलो फिर दिखाते हैं अंदर जाके। एनीवे आज भाई वेदर बड़ा अच्छा हो रहा है, देखो बाहर ना, अभी भाई मार्च चल रहा है और वेदर भाई झकास हो गया। तो भाई अगर मैं लिविंग एक्सपेंसेस की बात करूँ Ireland में, तो क्या होता है कि आपका क्या होता है कि भाई ट्रांसपोर्ट का एक्सपेंस लगा लो आप, और उसके बाद जो मेन आपका एक्सपेंस हो जाता है वो accommodation, जिसमें rent होता है। तो rent में क्या होता है कि भाई आपको अपने बिल वगैरह पे करना पड़ता है, इलेक्ट्रिसिटी, गैस का बिल, फ़ोन का बिल, सब कुछ लगा के आपको कितना बन जाता है। तो भाई जैसे ये मेरा सीटिंग रूम है, ठीक है, ये साथ में अपना भाई टॉयलेट हो गया, साथ में स्टोर रूम हो गया है ना, और भाई ये किचन हो गया साथ में ही। बन रहा है आज भी कुछ पकौड़े पकौड़े बन रहे हैं। क्या बन रहा है भाई अपना?
हाँ जी, मीठे चावल।
मीठे चावल बन रहे हैं आज ना भाई, मोस्ट welcome. कढ़ी बन रही है। तो भाई ये अगर आप ऊपर जाते हो ना तो ऊपर जाके दो बेडरूम है, तो साइज़ भी दिखा देता हूँ, जिम का सामान रखा हुआ है मेरे ना। तो भाई ये जैसे एक रूम हो गया, इसमें अलमीरा लगी हुई है, और दूसरा रूम उस तरफ हो गया भाई ना, उसमें भाई अभी रायन सो रहा है। तो ये भाई अपना दूसरा रूम हो गया, इसमें भी सेम अलमारी लगी हुई है और बेड लगा हुआ है, और साथ में भाई हमारा दूसरा टॉयलेट हो गया। तो ऐसे घर का Ireland में क्या एक्सपेंस है, कितना आपको पे करना पड़ेगा अगर आप आ रहे हो। देखो दो बेडरूम अपार्टमेंट अगर आप ले रहे हो rent पे, तो आपको आज के टाइम में seventeen to nineteen hundred euro pay करना पड़ेगा। देखो अगर मैं अपनी बात करूँ, जब मैं दो हज़ार सात में आया था उस टाइम ऐसे अपार्टमेंट का किराया होता था भाई थाउजेंड यूरो, और आज के टाइम में seventeen hundred euro eighteen hundred euro minimum, यानी कि इससे कम आपको नहीं मिलेगा। तो आपको घर कैसे लेना है वो मैं आपको बता देता हूँ। भाई जो rent है इस टाइम Dublin में उसमें तो आग लगी पड़ी है भाई, नो स्काई रॉकेट की तरह ऊपर जा रहा है। बहुत एक्सपेंसिव हो चुके हैं इस टाइम घर लेना Ireland में, पूरे Ireland में यानी। तो जैसे आपने देखा भाई दो बेडरूम का जो rent है यहाँ पे seventeen hundred eighteen hundred euro minimum इससे भाई शुरू होता है। अगर आप नए आ रहे हो तो भाई आपको थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अगर आपको कोई घर rent पे दे दे, I mean like जो आपके नाम पे हो जाए, उस सिचुएशन में आपने शेयर कर लेना है किसी के साथ घर। तो आप accommodation Ireland, Dublin Ireland Facebook pages बने हुए हैं, वहाँ पे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हो। वहाँ पे क्या होता है कि भाई जैसे मेरे को rent पे देना है रूम, तो मैं वहाँ पे जाके लिख दूंगा, तो आप मेरे से कांटेक्ट करोगे तो मैं आपको बोलूँगा भाई ये रूम इतने का मिलेगा आपको। तो वो थोड़ा सा सेव भी हो जाता है, क्योंकि क्योंकि भाई उसमें आपको पता है कि भाई ये घर सचिन दे रहा है और सचिन की ये प्रोफाइल भेजा है, ये इसकी पिक्चर है, तो वो थोड़ा सा ईजी और सेफ मैं मानता हूँ अगर आप वेबसाइट से ले रहे हो। बट एनीवे अगर आपको फेसबुक से नहीं मिलता है तो आप डाफ डॉट आई और दूसरा होता है अपना rent डॉट आई, यहाँ से भी आप जाकर ले सकते हो। इसमें आपको तीन ऑप्शंस मिलती हैं, एक तो अगर आपने बाय करना है अगर, और एक लेटिंग पे, और दूसरा आप शेयरिंग पे। तो अगर आपने बाय करना है वो तो आपका ऑप्शन नहीं बनेगा, क्योंकि अगर आप स्टूडेंट आ रहे हो या फिर आप वर्क परमिट पे आ रहे हो, तो कि एकदम आते ही घर लेना थोड़ा सा एक तो समझदारी वाला काम नहीं होएगा, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपको घर कहाँ पे लेना है, कौन से एरिया में आप ले रहे हो। दूसरे में ऑप्शन में आ जाता है लेटिंग में। लेटिंग में होता है कि जैसे एक ये जैसे मैं घर किराए पे लगा दूंगा तो आप एटीन हंड्रेड यूरो मेरे को पे करोगे इस घर का, तो उसको बोल देते हैं लेटिंग। और तीसरा ऑप्शन होता है वो होता है भाई शेयरिंग में। भाई शेयरिंग रूम भी हो जाता है, जैसे उसमें ऑलरेडी कोई रह रहा है रूम में, तो आ, अगर वो लड़का कहे कि हाँ मेरे को किसी और को भी रखना अपने साथ में, तो आप शेयरिंग में रूम लगा सकते हो। तो अगर वो लड़का जो पहले ऑलरेडी रह रहा था, तो अगर वो आठ सौ यूरो दे रहा है तो आप डिवाइड कर सकते हो दोनों, चार सौ यूरो चार सौ यूरो, तो आपको लेकिन रूम शेयर करना पड़ेगा और किचन वगैरह और टॉयलेट्स वगैरह आप शेयर करोगे जो भी ऑलरेडी वहाँ पे रह रहा है दूसरे रूम में। तो थोड़ा सा मुश्किल होता है भाई एक्सप्लेन करना, यानी आप समझ रहे हो। तो अगर आप घर ले रहे हो आज के टाइम तो भाई सवा लाख के करीब, एक लाख तीस हज़ार के करीब आपको ऐसा अपार्टमेंट मिल जाता है, जो कि अराउंड सेवनटीन हंड्रेड यूरो बैठता है। अगर मैं आपको रूम देता हूँ तो आठ सौ यूरो के करीब वो बैठ जाता है, जो कि around sixty to seventy thousand rupees होता है। अगर आप वही रूम किसी दूसरे लड़के के साथ या लड़के के साथ शेयर करो तो वो अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड आपको मंथली पे करना पड़ता है। तो भाई अपना एक्सपेंसेस आप कम कैसे करें, लिविंग एक्सपेंस accommodation कैसे आप सस्ते में ले सकते हो अगर आप नए आ रहे हो। तो भाई मैं आपको ये सलाह दूंगा, अगर आप स्टूडेंट आ रहे हो, सिंगल हो, अकेले हो, तो आप ट्राई करें भाई शेयर कर ले रूम किसी के साथ। तो क्योंकि भाई हम भी जब शुरू में आए थे तो हम भी चार लड़के रहते थे, टू बेडरूम अपार्टमेंट था जिसका किराया अलेवन हंड्रेड था। तो वही हम चार लड़के उसको डिवाइड कर लेते थे, दो लड़के एक रूम में, दो लड़के एक रूम में रहते थे। हम एक दूसरे को जानते थे पहले से ना। तो शेयरिंग में होता है कि भाई आपका एक्सपेंस कम हो जाता है rent का, जो कि around three hundred to four hundred euro आप मंथली सेव कर लेते हो। और दूसरा भाई अगर आप स्टक हो जाते हो, आपको घर नहीं मिल रहा है, accommodation नहीं मिल रही है, और आप सोचते हो कि भाई होटल वगैरह ले लूँ वहाँ पर जाकर, भाई देखो होटल लेना समझदारी नहीं है, क्योंकि होटल में आपको hundred euro minimum till hundred and fifty और आपको पर नाइट पे करना पड़ेगा, जो मिनिमम है। होटल बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। तो आपने क्या करना है, देखो जब एयरपोर्ट पे आप आ जाते हो तो वहाँ पे ना वाईफाई फ्री होता है। दूसरा, आप मैकडोनल्ड में भी वाईफाई वगैरह फ्री होते हैं अगर आपको नेट नहीं मिल पा रहा है तो वहाँ पे जाके आप सर्च कर सकते हो हॉस्टल। तो हॉस्टल भाई थोड़ा सा चीप पड़ जाता है। हॉस्टल में क्या होता है कि आप पर नाइट का पे करते हो उनको, जो कि around fifty to sixty euro आप आ, काम चला सकते हो पर नाइट में ना। तो उसमें क्या होता है कि बंक बेड लगे होते हैं और आप किसी के साथ जैसे सेम थिंग रूम शेयर कर रहे हो, लेकिन वो कहता है कि भाई सस्ता पड़ जाता है, बहुत सस्ता पड़ जाता है। सेकंड क्या होता है कि भाई लीप कार्ड अपना बनवा ले यहाँ पे आके, उसमें क्या होता है कि भाई ट्रांसपोर्ट में आप थोड़े से पैसे बचा सकते हो। लीप कार्ड आपका मंथली बन जाता है और जिसमें आपका जो बस फीस होती है, बस किराया होता है, वो और सस्ता पड़ जाता है। और दूसरा ट्राई करें कि भाई Dublin से बाहर जाके घर ले सकते हो तो मच बेटर, क्योंकि Dublin में भाई एक्सपेंसिव है घर इस टाइम rent पे या फिर शेयरिंग में। अगर आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो तो Dublin से बाहर जाएं थोड़ा सा। हाँ, और लास्ट में भाई अगर आप बिल्कुल स्टक हो जाते हो, आपको लग रहा है कि भाई आपको रूम नहीं मिल रहा है, rent पे कुछ भी नहीं मिल रहा है, आप बिल्कुल लग रहा है कि भाई अब मैं कहाँ पे जाऊँ, इमरजेंसी में आप घर से बाहर निकलने पड़ रहा है आपको, या फिर आप एयरपोर्ट पे आ गए हो, कोई आंसर नहीं कर रहा है आपका फ़ोन का, भाई दिमाग ख़राब हो जाता है, मैं समझ सकता हूँ इस चीज़ को। लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा भाई ऐसी सिचुएशन में गलत स्टेप ना लें। Dublin गुरुद्वारा साहिब गूगल पे भी आप सर्च कर सकते हो। तो ऐसी सिचुएशन में भाई गलत स्टेप उठाने की बजाय गुरुद्वारा साहिब में जाएं, वहाँ पे संगत आती है हर रोज़ भाई। गुरुद्वारा साहिब में आप लंगर करो, खाना खाओ वहाँ पे ना, तो वहाँ पे संगत आती है, कोई ना कोई आपकी हेल्प ज़रूर करेगा अगर आपकी सिचुएशन जेन्युइन लगती है उनको। तो अगेन कोई गलत स्टेप ना है, क्योंकि भाई यहाँ पे आके बंदा स्ट्रेस हो जाता है, फेडअप हो जाता है कई बार ना। तो I hope you enjoy the video, और ये वीडियो देखने के बाद आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा जरूर मिलेगा अगर आप accommodation के लिए Dublin में आ रहे हो। तो अगर आपका भी कोई क्वेश्चन रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ, टिल then take care.